Hallelujah, praise the Lord. आज के दिन यीशु मसीह इस धरती पर आए थे। आज मतलब संसार में आए थे। आज का दिन है ये हम पक्का नहीं कहते हैं क्योंकि Bible में 25 दिसंबर के बारे में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन यीशु का जन्म हुआ था तो इसी संसार 25 दिसंबर को मनाता है, तो हम मनाते हैं उत्साह के साथ। Praise the Lord. हकीकत है कि वो आए थे और उद्धारकर्ता के रूप में धरती पर आए। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तो आज मैं एक अच्छा सा छोटा सा वचन आपको दूंगा और मैं विश्वास करता हूं ये वचन आपके जीवन में काम करेगा। उसके बाद हमारे बच्चों का प्रोग्राम है, डांस करेंगे हमारे बच्चे, और उसके बाद खाना आप सबके लिए है। तो प्लीज़ अच्छी तरीके से आशीष पाइए और परमेश्वर का अनुग्रह आपके साथ बना रहे। Hallelujah, praise the Lord. Christmas क्यों मनाते हैं, ये सवाल बहुत जरूरी है जानना कि हम जानें कि क्रिसमस हम क्यों मनाते हैं, यीशु मसीह धरती पर क्यों आए, क्यों आए। बहुत सी चीजें हैं, बहुत से प्रचार हुए हैं कि हम यीशु मसीह धरती पर क्यों आए, क्यों उन्होंने जन्म लिया, वो उद्धार करता थे, वो मुक्तिदाता थे, हमें पापों श्रापों से मुक्त करने के लिए आए थे, यीशु मसीह धरती पर आए थे। लेकिन आज जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यीशु मसीह धरती पर क्यों आए थे, मैं बहुत उत्साहित हूं और आज जब मैं आपको बताऊंगा, जब आप समझ जाएंगे तो आप जानेंगे कि परमेश्वर की योजना कितनी अद्भुत है। यीशु मसीह धरती पर आए थे ताकि हम परमेश्वर में एक हो जाएं। हेलो, हालेलुया। यीशु मसीह धरती पर आए थे ताकि हम परमेश्वर में एक हो जाएं, हम परमेश्वर के बन जाएं, हम परमेश्वर में हो जाएं। Praise the Lord. जब आदम को परमेश्वर ने चुना, उसको सिद्ध किया, उसको पवित्र किया, अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा, लेकिन जब आदम ने पाप किया तो वो परमेश्वर से अलग हो गया। हालेलुया। लेकिन हम यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर में आते हैं। पवित्र के, यीशु मसीह के लहू के द्वारा परमेश्वर हमें पवित्र करता है, निष्कलंक करता है, निष्पापी बनाता है और हमें उसके योग्य बनाता है। लेकिन उसके बावजूद भी हम परमेश्वर में रहें, परमेश्वर में बस जाएं, परमेश्वर में हो जाएं, ये इच्छा है पिता की। सिद्धता के साथ। परमेश्वर नहीं चाहता है कि हम नॉर्मल जिंदगी जिएं। परमेश्वर नहीं चाहता है कि हम नॉर्मल मसीह बनकर रह जाएं। नहीं, परमेश्वर चाहता है कि हम उसके बच्चे हैं और सिद्ध बन जाएं। ये धरती पाप से भरी हुई है और हम एक मसीह हैं जो इस धरती पर पवित्रता के साथ रहकर उसकी महिमा करते रहे। चाहे कितनी जोखिम आए, चाहे कैसी विपत्ति आए, चाहे कैसा भी एटमॉस्फेयर हो, चाहे कैसा भी हमारे जीवन में उथल पुथल हो, Praise the Lord. चाहे हम कोई भी काम करते हैं, प्रेज द लॉर्ड, तो मसीह में हम परमेश्वर में एक हो जाएं, ये मसीह की मंशा है। हालेलुया। यूहन्ना 17 का 21 वचन हम पढ़ेंगे और उस वचन से जानने की कोशिश करेंगे। बहुत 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 जरूरी है कि यीशु धरती पर आया और हमें पिता में एक करने के लिए आया। हालेलुया। कितने लोग चाहते हैं कि हम पिता में एक हो जाएं, हमारा अस्तित्व कुछ ना रह जाए, हमारा अस्तित्व कुछ ना हो। प्रेज द लॉर्ड। हम पिता में हो। प्रेज द लॉर्ड। हमसे पिता की पहचान हो, लोग कहें कि ये परमेश्वर का पुत्र है। हालेलुया। यही बताने के लिए यीशु मसीह धरती पर आए। प्रेज द लॉर्ड। और उनकी प्रार्थना थी ये, जब उन्होंने रूपांतरण के पहाड़ पर ये प्रार्थना की थी, तो ये प्रार्थना की थी कि हमें, हम उसकी इच्छा के अनुसार चलें। यूहन्ना 17:21,
कि वे सब एक हो,
कि वे सब एक हो जाएं। बोलिए हम सब एक हो जाएं। किसके लिए प्रार्थना कर रहा है? वे। वे कौन है? हम। हालेलुया। हम सब एक हो जाएं। मैं परमेश्वर के संग एक होने की बात कर रहा हूं, यीशु मसीह के, यीशु मसीह के आने की बात कर रहा हूं कि यीशु मसीह क्यों आया, ताकि हम परमेश्वर में एक हो जाएं। ध्यान से सुनिए, जोर से पढ़िए बहन।
कि वे सब एक हो, जैसा तू है पिता मुझ में है और मैं तुझ में हूँ,
हाँ हाँ हाँ, आमीन। आगे,
वैसे ही वे ही हम वे भी हम हम में हो, जिससे संसार विश्वास करे कि तू ही ने ह- मुझे भेजा है।
हाँ, तूने मुझे भेजा है, यानी कि बता रहा यीशु मसीह कि तूने मुझे क्यों भेजा है। यीशु मसीह अपने आने का कारण बता रहा है कि तूने मुझे क्यों भेजा है, ताकि तू और मेरे जो चुने हुए हैं वो एक हो जाएं। Praise the Lord. वचन कहता है कि उसने इसीलिए हमको भेजा है। यीशु मसीह इसलिए आया ताकि वो बताए। यीशु मसीह आया, उसने हमें बताया कि पवित्रता क्या है। यीशु मसीह आया, उसने बताया कि निष्कलंकता क्या है। यीशु मसीह आया और उसने बताया कि निर्दोषता क्या है। हम पवित्रता की कीमत को नहीं समझते थे पहले। हम नहीं जानते थे कि पवित्रता हमें कितनी कीमत, कितना आशीष दे सकती है। पवित्र होना हमारे लिए कितना जरूरी है, हम नहीं समझते थे। लेकिन जब यीशु आया तो उसने बताया कि पाप क्या है। जब यीशु आया उसने बताया कि पाप की मजदूरी मौत है। अगर हम पाप से नहीं छूटे तो हम आजाद नहीं हो पाएंगे। अगर हम पाप से नहीं छूटे तो हम आशीष नहीं पा पाएंगे। अगर हम पाप से नहीं छूटे तो हम परमेश्वर में एक नहीं हो पाएंगे। हमें परमेश्वर में एक होना, हमारा मकसद क्या है? एक होना। रैप्चर में जब यीशु मसीह आएगा लेने के लिए, वो कहां लेकर जाएगा हमको? हेलो, आप लोग उत्साहित नहीं है, मैं उत्साहित हूं। कहां लेकर जाएगा यीशु मसीह हमको? हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मुझसे बात करिए।
हालेलुया। जब यीशु मसीह आएगा तो हमको कहां लेकर जाएगा? किसके पास? पिता के पास, एक होने के लिए। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। इसीलिए परमेश्वर ने जब आदम को बनाया तो पिता उससे मिलने आता था। प्रेज़ द लॉर्ड। पिता उसे मिलने आता था, पिता उसे बताता था अपनी योजनाओं के बारे में। पिता बताता था कि मैंने तुझे चुना है, मैंने तुझे धरती का अधिकार दिया है, अधिकार दिया, प्रभुता दी है इस धरती पर, तू मेरा पुत्र है। और यही वो आज यीशु मसीह के द्वारा हमसे बताना चाहता है कि मैं कौन हूं। बोलिए मैं, जोर से बोलिए मैं, मैं पिता का पुत्र हूं, मैं पिता का पुत्र हूं, ताकि मैं पिता में एक हो जाऊं। Praise the Lord, hallelujah. Hello, इब्रानियों दो का ग्यारह, दस और ग्यारह पढ़िए, पहले ग्यारह पढ़िए उसके बाद दस पढ़िए। प्रेज़ द लॉर्ड। आप नहीं जानते हैं कि परमेश्वर आपको अपने में मिलाना चाहता है, आपको अपना बनाना चाहता है। इसलिए यूहन्ना चौदह का अठारह कहता है कि मैं तुझे अनाथ नहीं छोड़ूंगा, मैं जा रहा हूं लेकिन मैं तुझे अनाथ नहीं छोड़ूंगा। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। इब्रानियों दो का ग्यारह पढ़िए।
क्योंकि पवित्र करने वाला और जो पवित्र किए जाते हैं सब एक ही मूल से है।
हाँ, आमीन, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। वचन क्या कहता है? यीशु क्या कहता है? सत्रह और इक्कीस में हमने क्या पढ़ा? यूहन्ना सत्रह इक्कीस में हमने पढ़ा कि वो कहता है कि हे पिता, जिनको तूने चुना है वो हम में, मुझ में एक हो जाए, तू उसमें एक हो जाए। और इब्रानियों दो का ग्यारह कहता है जो पवित्र किए जाते हैं और जो पवित्र, जो पवित्र करने वाला, पवित्र करने वाला और पवित्र होने वाला सब एक ही मूल से हैं। जिस मूल से यीशु मसीह है उसी मूल से हम हैं। हेलो, आप लोग उत्साहित नहीं है क्या? हालेलुया। जिस मूल से यीशु मसीह है, क्या लिखा हुआ है? क्योंकि पवित्र करने वाला कौन है? पवित्र करने वाला कौन है? पवित्र करने वाला कौन है? पवित्र करने वाला। तो वचन कहता है क्योंकि पवित्र करने वाला और जो पवित्र किए जाते हैं, कौन किए जाते हैं? कौन किए जाते हैं पवित्र? जोर से बोलिए, कौन किए जाते हैं पवित्र? वो कहता है कि पवित्र करने वाला और जो पवित्र किए जाते हैं सब एक ही मूल से हैं, अलग अलग नहीं है, अलग नहीं है। प्रेज़ द लॉर्ड। आप अलग नहीं है, आप नहीं जानते कि परमेश्वर का प्रेम कितना महान है। पहला यूहन्ना चार का सोलह सत्रह। हालेलुया। परमेश्वर का प्रेम कितना महान है वो आपको सिद्ध करना चाहता है। इसी का सुनिए, इब्रानियों दो का दस पहले निकालिए, इब्रानियों दो का दस।
पवित्र करने वाला और पवित्र होने वाले सब एक ही मूल से हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। आप अपनी कीमत को पहचानिए। आज यहां पर आप सिद्ध हैं, सिद्ध करने के लिए यहां पर आए हैं। यीशु मसीह धरती पर इसीलिए आया ताकि हम सिद्धता की ओर बढ़ें, विश्वास से विश्वास की ओर बढ़ें। यीशु मसीह इसलिए नहीं आया, हम समझते हैं कि यीशु मसीह आया हमें नौकरी देने के लिए। यीशु मसीह इसलिए, इसलिए आया कि हम पापों से शापों से मुक्त हो जाएं। वेरी गुड, अच्छी बात है। यीशु मसीह आया कि हम खुशियां मनाएं, यस, ये भी अच्छी बात है। लेकिन उसका मकसद क्या था? कि हम पवित्र हो जाएं, निष्कलंक हो जाएं, निष्पापी हो जाएं और उसमें एक हो जाएं, क्योंकि हम भी उसी मूल के हैं जिस मूल से यीशु मसीह है। दो का दस।
क्योंकि जिसके लिए सब कुछ है और जिसके द्वारा सब कुछ है, उसे यही अच्छा लगा कि जब वह बहुत से पुत्रों को महिमा में पहुंचाए, पहुंचाए तो उनके उद्धार के कर्ता को दुख उठाने के द्वारा सिद्ध करे।
हाँ, हाँ। आमीन। Praise the Lord. जो बहुतों के द्वारा, हालेलुया, जिसके लिए सब कुछ है, किसके लिए सब कुछ है? परमेश्वर के लिए सब कुछ है, हालेलुया। और जिसके द्वारा सब कुछ है, उसको यही अच्छा लगा कि जब वह बहुतों को से पुत्रों को महिमा पहुंचाए, बहुतों, बहुत से पुत्रों को महिमा पहुंचाए, यानी कि कौन है पुत्र? हम लोगों को। बहुत से पुत्रों को महिमा पहुंचाने के लिए जरूरी था कि उनके उद्धार के कर्ता, कौन है उद्धार का कर्ता? हालेलुया। उनके उद्धार के कर्ता को दुख उठाने के द्वारा क्या करे? सिद्ध करे। इसीलिए यीशु मसीह मनुष्य का पुत्र बना, ताकि हम मनुष्य के पुत्र बनकर सिद्ध हो जाएं। जैसे वो सिद्ध बना वैसे हम भी सिद्ध हो जाएं। कलीसिया में हम क्यों आते हैं? सिद्ध, सिद्धता के लिए। मेरी भाई, मेरी बहन, आप कलीसिया में आप आ रहे हैं ना, आप ये मत सोचिए कि आपको नौकरी चाहिए और आपको धंधा चाहिए, आपको पैसा चाहिए। यस, ये तो मिलेगा ही। सबसे पहले आपकी इच्छा होनी चाहिए, सबसे पहले आपका उद्देश्य होना चाहिए कि कलीसिया में हम आए और सिद्ध हो जाएं। यीशु मसीह के आने का मकसद यही है। पहला यूहन्ना चार का सोलह, अ, सत्रह निकालिए। यीशु मसीह के आने का मकसद ही यही है मेरे भाई, मेरी बहन। आप नहीं जानते वो आपको क्या बनाना चाहता है, आप नहीं जानते कि आपके अंदर यीशु क्या कर रहा है। उसने अपनी आत्मा इसलिए नहीं दी आपको, इसलिए नहीं दी आपको। Praise the Lord.
Praise the Lord.
आज यहां पर हैं आप, धन्यवाद बोलिए कि परमेश्वर की अद्भुत कृपा है कि हम उसका वचन सुनने के लिए यहां पर उपस्थित हैं। धन्यवाद बोलिए कि आज हम उसका वचन सुन पा रहे हैं। धन्यवाद दीजिए कि उसकी हमारी बुद्धि खोली कि हम उस वचन को समझ पा रहे हैं। मैं सच कह रहा हूं मेरे भाई, मेरी बहन, आप नहीं जानते आपकी क्या कीमत है। आप नहीं जानते कि आप क्या सुन रहे हैं। आप परमेश्वर के मुख से निकली हुई वाणी को सुन रहे हैं।
परमेश्वर के मुख से। हो सकता है मेरे द्वारा परमेश्वर बात कर रहा है, लेकिन आप नहीं जान रहे हैं सर्वशक्तिमान यहोवा राफा जिसके मुख से निकला हुआ वचन, वो वचन आप सुन रहे हैं। रेमा, उस वचन को रेमा कहते हैं। विश्वास करिए। इसलिए आप नहीं जानते कि आपके कानों में क्या जा रहा है, इसलिए अपना मन कहीं इधर उधर मत भटकाइए। आपके आस पड़ोस में कुछ भी हो रहा है भूल जाइए मेरी बहन। इस वचन को, इस जीवित वचन को ग्रहण करिए, क्योंकि ये वचन अगर आपके अंदर गया और इस वचन ने अगर जीवन पाया, इस वचन ने अगर शरीर पाया, इस ये वचन अगर आपके अंदर प्रकट हुआ, मैं नहीं जानता हूं क्या कर, क्या हो जाएगा आपके जीवन में, क्या हो जाएगा। Praise the Lord. तो क्या किया यीशु मसीह ने? क्या किया?
इसी से प्रेम हम में सिद्ध हुआ कि हमें न्याय के दिन हिया हो।
हाँ। हाँ, हालेलुया। यहां पर क्या कहता है?
इ,
पहला यूहन्ना चार का सत्रह पढ़िए बेटा।
इसी इसी से प्रेम हम में सिद्ध हुआ
हाँ, इसी से प्रेम, इसी बात से प्रेम हम में सिद्ध हुआ। अगर ये बात आप ग्रहण कर लेंगे, हेलो, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, वो वक्त आ गया, वो समय आ गया जब आप उस बात को समझें। इसी से प्रेम हम में सिद्ध हुआ। कौन सी? इस बात से। हालेलुया।
कि हमें न्याय के दिन हिया हो,
इसी से प्रेम हम में सिद्ध होता है कि न्याय के दिन हम में दृढ़ता आए, हम में हियाव हो, हम में आशा जगे, उस आशा के सिंहासन के सामने बैठे। हालेलुया। हम में हियाव हो।
क्योंकि जैसा वह है वैसे ही संसार में हम भी हैं।
हेलो हेलो, किसकी बात हो रही है यहां पर? किसकी बात हो रही है? मुझसे बात करिए, किसकी बात हो रही है? जैसा वो है, कौन कहां पर है? स्वर्ग में। इस समय जैसा यीशु स्वर्ग में है वैसे ही हम धरती पर हैं। यही तो बताने के लिए यीशु मसीह आया, इसलिए तो उसने जन्म लिया। Praise the Lord. जब यीशु मसीह नहीं था हम क्या समझते थे? हम पापी हैं, हम इस योग्य नहीं है कि हम परमेश्वर से मिल सकते। हालेलुया। हमने पाप किया, हमने व्यभिचार किया, हमने हत्या की है, हमने दिल दुखाया, हमने धोखा दिया है। लेकिन जब यीशु आया उसने कहा विश्वास कर, विश्वास कर और तू सिद्ध हो जा। विश्वास कर और स्वीकार कर, विश्वास कर, अंगीकार कर। प्रेज द लॉर्ड। और तू सिद्धता की ओर रोज बढ़। परमेश्वर ने यीशु मसीह के द्वारा हमें पापों शापों से मुक्त किया। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। कितने विश्वास करते हैं, कितने विश्वास करते हैं कि आप शुद्ध हो चुके हैं? कितने विश्वास कर चुके हैं कि आप पापों शापों से मुक्त हो चुके हैं? मैं आपको सच कह रहा हूं मेरी बहन, मैं आपको सच कह रहा हूं मेरे भाई, बच्चे बैठ जाओ। आपका विश्वास, आपका अंगीकार आपको दृढ़ करेगा।
आपका विश्वास, हेलो, आप लोग, आप लोग कनेक्ट नहीं होते हैं। जो मैं आपको बता रहा हूं उसको आप उससे कनेक्ट नहीं होते हैं। कनेक्ट होइए तभी आप उस, उस चीज को ले पाएंगे, और जब आप लेंगे तो वो चीज काम करेगी, तो वो वचन काम करेगा। सिर्फ सुनने से नहीं होगा मेरे भाई, सिर्फ सुनने से आपको सिद्धता हासिल नहीं होगी, सिर्फ सुनने से आपको सिद्धता हासिल नहीं होगी मेरे भाई। आप सुनकर जब तक उसको ग्रहण नहीं करेंगे और ग्रहण कर कर जब तक उस पर अमल नहीं करेंगे। हालेलुया। अब आप कहेंगे साहब अमल करने के बाद, अमल जब आप करेंगे तो कौन काम करेगा अंदर? कौन काम करेगा अंदर? वचन काम करेगा। वचन कौन है? वचन कौन है? यीशु मसीह। हालेलुया। तो समझिए, आपने विश्वास किया और आपने अंगीकार किया। देखिए आज आप विश्वास और अंगीकार के ऊपर मैं तो आपको थोड़ा सा बताऊंगा, उसके बाद मैं आगे चलूंगा। इब्रानी चार का पच्चीस, रोमन चार का पच्चीस, चार का पच्चीस।
वह हमारे अपराधों के लिए पकड़वाया गया और हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया भी गया।
हाँ, हम्म, यहां दो बातें मेरी बहन, मेरे भैया। वो हमारे अपराधों के लिए पकड़वाया गया। हालेलुया। यीशु मसीह हमारे अपराधों के लिए बलिदान किया गया। Praise the Lord. जब यीशु मसीह बलिदान हुआ, देखिए ध्यान ध्यान से समझिए, यीशु मसीह जब बलिदान हुआ और आप विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह आपके लिए मरा, तो आप पवित्र होते हैं। हेलो, ध्यान दे रहे हैं सब लोग? समझ में आ रहा है? जब आप यीशु मसीह के क्रूस पर, जब आप यीशु मसीह के बलिदान पर विश्वास करते हैं तो आप पवित्र होते हैं, धर्मी नहीं होते हैं। धर्मी नहीं होते हैं। परमेश्वर की धार्मिकता उस समय आपको नहीं मिलती है। Praise the Lord. जब आप विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह आपके लिए मरा तो आप पवित्र होते हैं, आप निष्कलंक होते हैं, आप निष्पापी होते हैं। पहला कुलुस्सियों एक का बाईस कहता है, उसको आप पढ़िएगा। जब आप विश्वास करते हैं, उसका आ, इसका पूरा पढ़ो बेटा, चार का पच्चीस।
वह हमारे अपराधों के लिए पक, पकड़वाया गया और हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया भी गया।
हाँ, आमीन। यानी कि जब आपने विश्वास किया उसके बलिदान पर, उसके क्रूस पर कि यीशु मसीह हमारे लिए मरा, तो आप पवित्र हो गए। लेकिन जब आप विश्वास करते हैं कि वो मरकर तीन दिन के बाद जिंदा हुआ, तब उसकी धार्मिकता आपके जीवन में आती है। Praise the Lord. ध्यान दीजिए, अगर आपके, आपके पास चाहते हैं कि परमेश्वर की धार्मिकता आपके जीवन में काम करे, तो आपको विश्वास करना है कि वो मरकर जिंदा हो गया है तीसरे दिन, तब उसकी धार्मिकता आपके जीवन में काम आएगी, तब आप धर्मी कहलाएंगे। रोमन्स पांच का एक। हेलो, समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? Praise the Lord. Hallelujah. समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं?
यस।
जब आप धर्मी ठहरे, जब आप पवित्र हुए, पहले पहला चैप्टर क्या है, पहला कदम क्या है? आप पवित्र हुए। Praise the Lord. क्यों? क्योंकि आपने यीशु मसीह के बलिदान पर विश्वास किया, यीशु मसीह के क्रूस पर विश्वास किया, आपने विश्वास किया कि यीशु मसीह मेरे लिए मरा और मर के जिंदा हो गया। Praise the Lord. लेकिन यहां पर आपको क्या मिलती है? उसकी पवित्रता। Praise the Lord. उसके बाद जब आप विश्वास करते हैं कि वो मर के जिंदा हुआ, तब उसकी धार्मिकता आपके जीवन में काम करती है। Praise the Lord. इसीलिए जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो पहले मरते हैं, हमारा पुराना मनुष्य तो मरता है, उसके बाद जब हम जिंदा होते हैं, नई सृष्टि में आते हैं, तब उसकी धार्मिकता, उसकी पवित्र आत्मा, उसका वचन हमारे जीवन में काम करता है। Praise the Lord. इसीलिए उसने हमसे हाथ मिलाया। इसलिए दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह क्या कहता है कि उसने हमसे पहले हाथ मिलाकर हमें पवित्र किया। हालेलुया, हमें निर्दोष बनाया। उसने हमसे मेल मिलाप कर लिया। दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह। मेल मिलाप क्यों करता है परमेश्वर आपसे? आपके पापों को क्षमा क्यों करता है पहले? पता है आपको कभी? पता, पता है? बिना प्रार्थना किए आप आते हैं चर्च में, प्रेज द लॉर्ड, आपने पश्चाताप की प्रार्थना की, परमेश्वर ने उसी समय आपको माफ कर दिया, आपके पापों से आपको शुद्ध कर दिया। क्यों कर दिया? कभी सोचा आपने? कभी सोचा आपने क्यों माफ करता है वो? दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह पढ़िए बेटा।
ये सब बातें परमेश्वर की ओर से है।
ये सारी चीजें उसकी धार्मिकता आपको मिली, नई सृष्टि में आप आए, आपके पापों से आप मुक्त हुए। ये सारी चीजें किसकी ओर से हैं?
परमेश्वर,
हेलो, मुझसे बात करिए, किसकी ओर से हैं?
परमेश्वर की ओर,
बोलिए परमेश्वर की ओर से। ऊंची आवाज में बोलिए परमेश्वर की ओर से। आगे बढ़िए, बढ़ो।
जिससे मसीह के द्वारा अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया।
जिसने ये सारी बातें परमेश्वर की ओर से हैं, जिसने यानी कि परमेश्वर ने मसीह के द्वारा, यानी कि मसीह क्रूस पर मरा, हमसे मेल मिलाप कर लिया। यीशु मसीह के बलिदान के द्वारा हमसे हाथ मिलाया। बोलो हाथ मिलाया। परमेश्वर ने मुझसे हाथ मिलाया। बोलिए विश्वास के संग परमेश्वर ने मुझसे हाथ मिलाया। अरे परमेश्वर ने आपसे हाथ मिलाया मेरे भैया। अरे परमेश्वर ने आपसे हाथ मिलाया है। आप नहीं जानते हैं उसका हाथ आपके हाथ में आया है। प्रेज द लॉर्ड। मसीह के द्वारा परमेश्वर ने मुझसे मेल मिलाप कर लिया और
और मेल मिलाप की सेवा हमें सौंप दी है।
मेल मिलाप की सेवा हमें सौंप दी, यानी कि उसकी इच्छा हमें बता दी है। क्यों उसने हमसे मेल मिलाप किया? परमेश्वर ने क्यों हमसे हाथ मिलाया पता है आपको? क्यों आपके पापों से मुक्त किया? क्यों आपको शापों से मुक्त किया? ताकि जैसे ही आपके पाप आपसे निकल गए, जैसे ही आप बंधनों से आजाद हुए, जैसे ही आप शापों से मुक्त हुए, आपकी बुद्धि खुली। और जैसे ही आपकी बुद्धि खुली, आप परमेश्वर की भलाई जान गए। आपको पता लग गया कि परमेश्वर इतना प्यारा है, परमेश्वर इतना प्यार करता है मुझे, अपने इकलौते पुत्र का बलिदान उसने मेरे लिए किया। तब आप उसकी भलाई को जानने लगते हैं, तब आप उससे प्यार करते हैं कि मेरा पिता कितना प्यारा है। मैं एक पापी, मैं दुराचारी, मैं व्यभिचारी, मैं नशेड़ी, और उसने एक पल में मुझे माफ कर कर, मेरी बुद्धि खोलकर मुझे बताया कि मैं कौन हूं और मुझे बताया कि वो कौन है। Praise the Lord. उसने हमसे क्यों मिलाप कर लिया, क्यों मेल मिलाप किया, क्यों पवित्र किया? ताकि हम उसकी भलाई को जान सके। Praise the Lord. Hello hello, उसकी भलाई को जानना मेरे लिए बहुत जरूरी है। उसकी भलाई को जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। वो कौन सा पिता है? वो सर्वशक्तिमान महान, जिसने सृष्टि की रचना की, जिसने आकाश और धरती को बनाया, जिसने हमें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा, उसकी भलाई क्या है? Praise the Lord. उसकी भलाई यह है मेरे भाई मेरी बहन कि वो आपसे इतना प्रेम करता है कि उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान कर दिया। आपसे इतना प्रेम करता है। Praise the Lord. हम कभी-कभी सोचते हैं, हम कभी-कभी सोचते हैं कि हमें ये नहीं मिला, हमारा धंधा नहीं चल रहा है, हमें नौकरी नहीं मिल रही है, हमारे घर में शांति नहीं है। अरे यीशु हम चर्च जाते हैं, अरे हम दान दशांश देते हैं। Praise the Lord. संदेह हमारे मनों में संदेह डालता है शैतान। अरे उस शैतान से कहिए मेरे भाई, मुझे नौकरी मिले या ना मिले, मेरा धंधा चले या ना चले, मुझे यीशु मिल चुका है। Praise the Lord. अब मुझे यीशु मिल गया है। क्या आपको धंधे की जरूरत है? क्या आपको नौकरी की जरूरत है? क्या आपको पैसे की जरूरत है? क्योंकि जैसा वो इस समय वहां है वैसे हम धरती पर हैं। इससे बड़ी सौगात, इससे बड़ा आशीष, इससे बड़ा वरदान क्या होगा कि उसने मुझे और आपको यीशु के समान बना दिया। हेलो, आप लोग, आप लोगों में एक्साइटमेंट नहीं है, आप लोगों में उत्साह नहीं है भैया, आप जवाब नहीं देते हैं। Praise the Lord. मुझे यीशु मिल गया है और मैं अभी भी नौकरी की तलाश में हूं। दस हजार रुपए की नौकरी, बारह हजार रुपए की नौकरी, वो तो मिलेगी, लेकिन आप एहसास करिए क्यों नहीं मिल रही आपको नौकरी? पता आपको क्यों आपका धंधा ठीक नहीं चल रहा? क्यों आपको धंधा आपका ठीक नहीं चल रहा? आप मसीह होने के बाद भी अभी तक अशांत क्यों हैं? पता आपको? क्योंकि आप अपने अंदर यीशु मसीह को जिंदा नहीं देते हैं। आप अभी भी यीशु मसीह को अपने अंदर जिंदा नहीं देखते हैं। आप नहीं महसूस करते कि मेरे अंदर मेरा यीशु है। Praise the Lord. जिस दिन आप अपने अंदर यीशु मसीह को देखना शुरू कर देंगे मेरे भाई, ये सारी चीजें पीछे हट जाएंगी। सारी चीजें। मेरे अंदर यीशु है, मेरे साथ यीशु है, मुझ में यीशु रहता है।
Praise the Lord. जिस दिन आप सुबह उठकर उसका धन्यवाद करेंगे कि यस यीशु मैं तुझे महसूस कर रहा हूं। हालेलुया। जिस दिन आप सुबह उठकर उसका धन्यवाद करेंगे कि यस यीशु तू मुझमें है, तू मुझमें है। जिस दिन आप यीशु को अपने अंदर पाएंगे, जिस दिन आप महसूस करेंगे कि यीशु मुझ में है, उस दिन कोई खोट नहीं होगा, आपकी कोई इच्छा नहीं रह जाएगी। मैं आपको चैलेंज करता हूं, जिस दिन आपने महसूस कर लिया कि यीशु मेरे अंदर है ना, आप नहीं मांगेंगे कुछ, आप कुछ नहीं मांगेंगे, आप कुछ नहीं मांगेंगे। आप सिर्फ कहेंगे कि पिता मुझसे और मेरे पिता से रिश्ता और गहरा हो जाए, मेरा पिता से मुझे बता मैं क्या करूं। फिर आप कहेंगे पिता मुझे बता मैं क्या करूं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तू मिल गया है, क्योंकि मैं महसूस कर रहा हूं क्योंकि तू मुझ में है, तू मुझ में है, मैं महसूस कर रहा हूं। जिस दिन आप यीशु को अपने अंदर महसूस करना शुरू कर देंगे, आप कुछ नहीं मांगेंगे, आप सिर्फ एक चीज मांगेंगे, आप सिर्फ एक चीज मांगेंगे कि परमेश्वर यीशु मुझसे अलग ना हो, मुझे कोई ऐसा धन नहीं चाहिए, यस यीशु मुझसे अलग ना हो, मुझे ऐसी नौकरी नहीं चाहिए, मुझे ऐसा धंधा नहीं चाहिए, मुझे ऐसा सुख नहीं चाहिए जो यीशु को मुझसे दूर कर दे। नहीं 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 नहीं, मेरा सुख यीशु है, मेरा धन यीशु है, मेरा खजाना यीशु है। यीशु मुझ में रहे और यीशु आप में है तो परमेश्वर में आप एक हैं। यीशु की परिपूर्णता आपको परमेश्वर में एक करती है। हमें परमेश्वर में एक होना है और यही यीशु का मकसद है इस धरती पर आने का, कि वो हमें परमेश्वर में एक कर दे, परमेश्वर में एक कर दे। इसलिए वो कहता है मैं दाखलता हूं तू डाली, यूहन्ना पंद्रह का एक, मैं दाखलता हूं और तू डाली है, जो मुझ में रहता है वो ही फलता है। हेलो, सब सुन रहे हैं? हेलो, सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं? Praise the Lord. मैं कौन हूं? यीशु कौन है? दाखलता। हेलो, बोलिए बोलिए,
यस। सच्ची दाखलता मैं हूँ।
सच्ची दाखलता मैं हूं, झूठी नहीं है, झूठी नहीं है। हालेलुया। यीशु झूठा नहीं है, यीशु सच्चा है। मार्ग सत्य जीवन यीशु है। हालेलुया। यूहन्ना का एक और नौ, एक का नौ पढ़िए पहले, यूहन्ना एक का नौ। वो सच्ची दाखलता है और वही ज्योति है। Praise the Lord. यीशु को ज्योति क्यों कहा जाता है पता है आपको? हेलो, आवाज नहीं। यीशु मसीह को ज्योति क्यों कहा जाता है? यूहन्ना आठ में वो कहता है मैं जगत की ज्योति हूं। Praise the Lord, praise the Lord. क्यों आपको पता है? पूरा संसार आपने, मुझ में, आपके भाई, आपके रिश्तेदार, जिन्होंने भी जन्म लिया, हालेलुया, जब हमने जन्म लिया हमारे अंदर अंधकार था, हेलो हेलो, मेरी बात समझने के लिए अपने कान खोलिए, अपने बुद्धि को खोलिए। जब हमने जन्म लिया संसार में तो हमारे अंदर क्या था? संसार। जब यीशु ने जन्म लिया तो उसके अंदर ज्योति थी। वो परमेश्वर की ज्योति धरती पर लेकर आया स्वर्ग से। प्रेज़ द लॉर्ड। क्या लिखा हुआ है? यूहन्ना एक का नौ।
सच्ची ज्योति तो हर एक मनुष्य को प्रकाशित करती है, जगत में आने वाली थी।
हाँ, आमीन, आमीन। वही सच्ची ज्योति है जो यीशु के रूप में धरती पर आई। Praise the Lord. इसीलिए वो कहता है मैं सच्ची दाखलता हूं, यूहन्ना पंद्रह का एक, मैं सच्ची दाखलता हूं और जो मुझ में बना रहता है वही आशीष पाता है। आपका आशीष क्यों खोता है? क्योंकि आप उसमें बने नहीं हैं, आपका संबंध उसके साथ नहीं है, आप में यीशु नहीं है। आप में यीशु अगर जिंदा है, आप नहीं जानते आप कौन हैं, आप नहीं जानते आप कौन हैं। आप संसार को अपने अंदर रखना चाहते हैं, आप अपनी इच्छाओं को अपने अंदर रखना चाहते हैं, लेकिन मेरे भाई मेरी बहन, यीशु को रखने की आदत डालिए, यीशु को रखने की इच्छा पैदा करिए, प्रार्थना करिए। अपनी नौकरी के लिए प्रार्थना मत करिए, अपने धंधे के लिए प्रार्थना मत करिए, प्रार्थना करिए पिता परमेश्वर कि मुझ में यीशु रहे, मुझ में यीशु बसे, मैं महसूस करूं यीशु को। जिस तरीके से एक गर्भ, गर्भ धारण वाली जो औरत होती है, जिसने गर्भ धारण किया होता है, हालेलुया, वो हर पल महसूस करना चाहती है कि मेरे अंदर बीज है, मेरे अंदर मेरा बच्चा है। आमीन। होता कि नहीं होता है? हेलो, मुझसे बात करिए, होता कि नहीं होता है? Praise the Lord. और अगर कहीं उस बहन को लगता है कि यार बच्चे की मूवमेंट नहीं हो रही, तो क्या करती है? अपने पति से बोलती है, अरे पति पति, ये बच्चे की मूवमेंट नहीं हो रही है, ये बच्चा घूम नहीं रहा, कहाँ है, चलो डॉक्टर के पास, मेरे बच्चे का मूवमेंट जरूरी है, मेरा बच्चा जीवित है, मैं चाहती हूं मैं महसूस करूं मेरा बच्चा हर पल। हेलो, प्रेज़ द लॉर्ड। एक गर्भवती औरत हमेशा चाहती है, हर पल, हर सेकंड, हर सेकंड चाहती है कि मैं अपने बच्चे को महसूस करूं। चाहे उसका बच्चा लात मारता है, चाहे बच्चा उसको रात को सुलाता नहीं है, चाहे वो बच्चे के लिए दुख उठाती है, लेकिन कहती है नहीं, मेरा बच्चा मुझे महसूस हो, मेरा बच्चा मुझे महसूस हो। यस यस यस। इसीलिए मेरे भाई मेरी बहन, इस संसार में अगर आपको रहना है तो आप यीशु को महसूस करिए, यीशु को महसूस करिए। मेरे अंदर यीशु है कि नहीं है, महसूस करिए। रोज सुबह उठते हैं, महसूस करिए मेरे अंदर यीशु है। हालेलुया। और आप जो प्रार्थना रोज करते हैं ना, सुबह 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 की, लोग कहते हैं हमने सुबह की प्रार्थना की, एक घंटा प्रार्थना करी, दो, दो घंटे प्रार्थना की, बहुत हो गया। नहीं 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 नहीं, मैं आपको सच कह रहा हूं, दो घंटे मत करिए, दो घंटे मत करिए। दिन में चार बार पंद्रह मिनट करिए, लेकिन चार बार करिए, पांच बार करिए, छह बार करिए। जब भी आपको मौका मिले घुटने टेकिए, जब भी आपको मौका मिले पंद्रह मिनट की प्रार्थना करिए, घुटने टेकिए। आप कहीं भी हो, अब ऑफिस में आपको लंच मिलता है, एक घंटे का लंच होता है, पंद्रह मिनट प्रार्थना में दीजिए, घुटने टेकिए, अपने आप को, अपने, अपने आप को एनालाइज करिए, अपने आप को एनालाइज करिए कि मुझ में यीशु है, मुझ में यीशु है, मैं यीशु के साथ हूं कि नहीं हूं। नहीं, खतरनाक है वो दो घंटे की प्रार्थना जो हमें बाईस घंटे परमेश्वर से दूर करती है। हम समझते दो घंटे हमने प्रार्थना की और प्रभु के हो गए। नहीं, हमारे लिए पंद्रह मिनट की प्रार्थना छह बार, छह बार करिए। दानियल तीन बार करता था दिन में प्रार्थना। जब भी मौका मिले प्रार्थना में बैठिए। प्रेज द लॉर्ड। यीशु को महसूस करिए, यीशु को महसूस करिए, मुझ में यीशु है। बोलिए मुझ में यीशु है, मुझ में यीशु है, मुझ में यीशु है। हालेलुया। महसूस करिए कि मुझ में यीशु है। और आप अगर ये रोज करने लगेंगे ना मेरे भाई, तब आप यीशु मसीह के बिना रह नहीं सकेंगे, रह नहीं सकेंगे। आप अपने धंधे के बिना रह पाएंगे, आप सर्विस के बिना रह पाएंगे, अपने बच्चों के बिना रह पाएंगे, अपने पति के बिना रह पाएंगे, अपनी पत्नी के बिना रह पाएंगे। लेकिन अगर, अगर आपने इस बात को करना शुरू कर दिया तो आप यीशु के बिना नहीं रह पाएंगे। और जिस दिन आपके अंदर ये हो गया बोझ कि मैं यीशु के बिना नहीं रह सकता हूं, उस दिन आप सिद्धता की ओर चलना शुरू कर देंगे। उस दिन आप सिद्धता की ओर बढ़ जाएंगे। परमेश्वर की आत्मा आपके अंदर होगी। वो क्या कहता है यूहन्ना चौदह का सोलह, यूहन्ना का चौदह का सोलह कि मैं तो जा रहा हूं, लेकिन तुम्हारे लिए एक सहायक देने देकर जा रहा हूं। प्रेज द लॉर्ड। पढ़िए बेटा।
मैं पिता से विनती करूंगा और वह तुम्हें एक और सहायक देगा कि वह सर्वदा तुम्हारे साथ रहे।
हम्म, आमीन, हालेलुया। आप लोग एक्साइटेड हैं? वो क्या कह के गया है? यीशु मसीह क्या बोल गया है? जो मुझ पर विश्वास करेगा, जो पवित्रता और सिद्धता के साथ मेरे साथ रहेगा, उसके साथ पवित्र आत्मा सहायक के रूप में रहेगा। Hello hello, praise the Lord. परमेश्वर ने आपको सिद्ध करने के लिए एक सहायक दिया है। सहायक, पवित्र आत्मा जो परमेश्वर का आत्मा है, वो हमारे सहायक के रूप में है। हम एक सहायक शब्द को समझते हैं और उसको नहीं समझ रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड। आप नहीं जानते हैं, आपकी सहायता करने के लिए, आपको बुद्धि देने के लिए, आपको चलाने के लिए उसका आत्मा आपके अंदर है। और वो चाहता है कि आप उसकी सहायता मांगे। वो चाहता है, उसका आत्मा जो आपके अंदर है, वो चाहता है कि ये जो अनिल कोचर है, ये जो भैया है, ये मुझ पर, मुझ पर हो जाए आश्रित।
मुझ पर आश्रित हो जाए, तभी तो आपकी सहायता करेगा, तभी तो आपकी सहायता करेगा। मुझ पर आश्रित हो जाए। वो चाहता है कि मेरा बच्चा मुझ पर आश्रित हो जाए, लेकिन हम उस पर आश्रित नहीं होते। हम अपनी बुद्धि पर आश्रित होते हैं, हम संसार पर आश्रित होते हैं, हम अपने बॉस पर आश्रित होते हैं। अरे बॉस बीस हजार महीना दे रहा है, पचास हजार दे रहा है, लाख रुपए दे रहा है, नो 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 यार, इसकी बात नहीं डालनी है। मैं आपको सच कह रहा हूं मेरे भाई, मैं आपको सच कह रहा हूं, पवित्र आत्मा पर आश्रित हो जाए जिसको यीशु मसीह ने सहायक के रूप में हमें दिया है। पढ़िए सोलह का पूरा, सत्रह पढ़िए। हाँ नहीं नहीं, अब चौदह का सोलह। हाँ
मैं पिता से विनती करूंगा और वह तुम्हें एक और सहायक देगा कि वह सर्वदा तुम्हारे साथ रहे।
हाँ हाँ, प्रेज़ द लॉर्ड। क्या कह रहा है यीशु मसीह? हेलो, ध्यान सुनिए, बच्चों को चुप कराइए। यीशु मसीह, हेलो मेरी तरफ देखिए, आज मैंने सफेद कपड़े पहने, अच्छा लग रहा हूं मैं, हालेलुया। किसी ने तारीफ नहीं की। क्या कह रहा है वो? क्या कहता है यीशु मसीह आपसे? पता है कितना प्यार करता है? वो कहता है यीशु कि मैं पिता से विनती करूंगा, मैं पिता से कहूंगा नहीं। यीशु नहीं कह रहा कि मैं पिता से कहूंगा, नहीं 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 नहीं, वो कह रहा है मैं पिता से विनती करूंगा। यानी कि यीशु जानता है कि हमें पवित्र आत्मा की कितनी जरूरत है। वो हमारे लिए विनती कर रहा है कि पिता इनको पवित्र आत्मा दे दे, क्योंकि बिना पवित्र आत्मा के ये लोग धरती पर रह नहीं पाएंगे और तेरे पास पहुंच नहीं पाएंगे। वो विनती कर रहा है यीशु उद्धारकर्ता पिता परमेश्वर से हमारे और आपके लिए कि इनको प्लीज पिता इनको सहायक दे दे ताकि तेरे साथ रहे। यानी कि उस सहायक के बिना हम साथ नहीं रह सकते। वो कितना कीमती है, उसकी सहायता हमारे लिए कितनी जरूरी है, उसकी बुद्धि हमारे लिए कितनी जरूरी है, उस पर आश्रित होना हमारे लिए कितना जरूरी है। यीशु विनती कर रहा है, कह नहीं रहा है, सलाह नहीं दे रहा है परमेश्वर को कि परमेश्वर हम सोचते हैं कि इनको एक पवित्र आत्मा दे दी जाए। नो, वो कह रहा है मैं विनती कर रहा हूं तुम लोगों के लिए, क्योंकि मैं जानता हूं तुम कमजोर हो, मैं जानता हूं तुम संसार में हो, मैं जानता हूं ये पैसा, ये जो तुम्हारे तुम्हारे दिलो दिमाग पर जो तुम्हारा शरीर छाया हुआ है वो तुम्हें पीछे लेके जा सकता है। सिर्फ एक ही चीज है, पवित्र आत्मा, जो तुम्हें अगुवाई करेगी और जो तुम्हें परमेश्वर के चरणों में सिद्धता की ओर लेकर जाएगी। Praise the Lord.
पढ़िए बेटा।
अर्थात सत्य का आत्मा, जिस
हाँ, सत्य कौन है? बोलिए सत्य कौन है? यीशु। सत्य का आत्मा, वो अपनी आत्मा दे रहा है। बोलिए आगे।
जिसे संसार ग्रहण नहीं कर सकता, क्योंकि वह न उसे देखता है और न उसे जानता है।
सत्य संसार क्यों नहीं ग्रहण कर सकता पवित्र आत्मा को? पता है आपको? क्योंकि उसमें पाप है, उसमें पाप है। जहां पाप होता है वहां पवित्र आत्मा नहीं रह सकता। Praise the Lord. हमें उसने शुद्ध पहले किया, हमें उसने पवित्र किया, पापों से मुक्त किया, आत्मा को सिद्ध किया, मन को नया किया, ताकि हम सत्य के आत्मा को, उसकी आत्मा को अपने अंदर रख सकें। हेलो, आगे।
तुम उसे जानते हो क्योंकि वह तुम्हारे साथ रहता है और वह तुम में होगा।
हाँ, आमीन, आमीन, आमीन। कितने लोग जानते हैं पवित्र आत्मा को? कितने लोग महसूस करते हैं आत्मा को? हेलो, मैं आपसे सच कह रहा हूं, मैं आपसे सच कह रहा हूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, एक पासवान आपका आत्मिक पिता होने के नाते कि उस आत्मा की ही आवाज को सुनिए। अपने पिता मेरी भी मत सुनिए आप, प्लीज। सबसे पहले उसकी आवाज, उसकी आवाज को सुनना, उसके डायरेक्शन में चलना, उसके अंतर्गत जीवन को बिताना, ये हमारा मकसद होना चाहिए। हेलो, ये हमारा मकसद होना चाहिए। मैं कभी रास्ते पे जाता हूं, पवित्र आत्मा बोलता है घुटने टेक, मैं रास्ते पे घुटने टेक देता हूं। मैं, मैं आपको सच कह रहा हूं, पवित्र आत्मा की आवाज को उसके अंतर्गत चलने, उसके अनुसार चलने के लिए ही अपने आप को बनाइए। कोई भी रिश्ता टूटता है टूटे, लेकिन पवित्र आत्मा के साथ का रिश्ता ना टूटे। हालेलुया। पढ़िए बेटा।
मैं पिता से विनती करूंगा और वह तुम्हें एक और सहायक देगा कि वह सर्वदा तुम्हारे साथ रहे, अर्थात सत्य का आत्मा, जिसे संसार ग्रहण नहीं कर सकता, क्योंकि वह न उसे देखता है और न उसे जानता है।
हाँ। हाँ। हाँ, और हाँ, हाँ, हाँ।
तुम उसे जानते हो क्योंकि वह तुम्हारे साथ रहता है और वह तुम में होगा।
Praise the Lord, praise the Lord. तो इसका मतलब सत्य के आत्मा, यीशु मसीह की आत्मा को हम अपने अंदर ग्रहण करें और हमेशा अपने साथ रखें ताकि हम उस सिद्धता को प्राप्त करें। यानी कि इस लंबे को बहुत लंबा हो सकता है, लेकिन आज क्योंकि क्रिसमस का, अ, दिवस है, क्रिसमस का मैसेज है, इसलिए बहुत जरूरी है कि मैं आपको बता दूं कि यीशु मसीह धरती पर क्यों आया, ताकि हम परमेश्वर में एक हो जाएं। और ये सारी चीजें परमेश्वर ने इसलिए दी हैं, उस सत्य के आत्मा को हमारे जीवन में, हमारे अंदर इसलिए हुआ है, इसलिए दिया है ताकि वो चाहता है कि हम उसकी सहायता से परमेश्वर में एकता के साथ बढ़ते जाएं। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. समझ गए आप? आज का वचन आपको समझ में आया? Praise the Lord. हम में कौन सा आत्मा है? अरे एक बोलिए, हम में कौन सा आत्मा है? यीशु क्यों आया? ताकि हम सिद्ध हो जाएं। यीशु क्यों आया?
यीशु क्यों आया? ताकि हम परमेश्वर में एक हो जाएं। प्रेज़ द लॉर्ड। कितने लोग चाहते हैं कि हम परमेश्वर में एक हो जाएं? हालेलुया। मैं विश्वास करता हूं और मैं आपको बता लूं, एक चेतावनी दे रहा हूं, अगर आप धरती पर परमेश्वर के साथ एक नहीं हैं तो आप खतरे में हैं। आप समझेंगे कि हम स्वर्ग में जाकर परमेश्वर के संग एक होंगे। नो, आपको धरती पर परमेश्वर के संग एकता के साथ रहना है, एक के साथ, एक मन, एक दृष्टिकोण के साथ हमें परमेश्वर के साथ रहना है और इस धरती पर अपने आप को जीवन देना। हालेलुया। हम सब खुश हैं, आनंदित हैं। आज का वचन अच्छा लगा। प्रभु आपको बहुत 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 आशीष दे।